पुरार जी बाई वीपी सी एक प्रगार से कॉंग्रेस में जीवन खपाया था लेकिन एंटी कॉंग्रेस गवर्म का नेतुत तो कर रहे थे यह भी इसकी विशेस्ता थी और हमारे नर्थिमाराव जी वो तो बिस्थरा गोल करकर गर जाने की त्यारी कर रहे थे निवरुति क गोष्णा कर चुके थे लेकिन यह लोग कंतर की ताकत देखिए स्तधन की ताकत देखिए वो प्रधान मंत्री के रूब है पांट साल हमारी से अधनिया जीजी जी सबकी सहमती से कठीन से कठीन कारिया होते हुए हमने देखे हैं दो हजार की साल थी अतल जी की सरकार थी इसी सबन ने तीन राज्यों का गठन सर्वस्विकृति से किया और बड़े उमंग उत्सा से किया जब चत्रींुषगण की रचना हुई तो उत्सव चत्रींुषगण ने वी मनाया उत्सव मद्रदेश ने भी बनाया जब लगां के लिए भारी प्रयास हुई है खुन की नदिया भी वही अबनने के बार न तेलंगना उत्सव मना पाया ना आंद्र उत्सव मना पाया एक कटुता के बीज बो दिये गए अच्छा होता उसी उमंग और उत्सा के साथ हम तेलंगना का निर्मान करते तो एक नई उचाई परा तेलंगना पहुँच चुका होता आद्रियत देग जी समिंदान सभाने आद्रियत देग इस सदन की परंपर आ रही है संभीदान सभाने कुछ समय अपना दैनिक भत्ता पैतालीस रुपिय से कम करके चालिस कर दिया था उनको लगा हमें इसको कम करना चाहिए है आद्रियत दिग यही सदन है केंटिन में मिलने वाली सब्सेड़ी जो भहत कम पैसे में खाना मिलता था इशी सदस्यों ने उस सब्सेड़ी को भी खतम कर दिया और पूरा पैसा देकर करके अब केंटिन रहासा आदन यद्दिक जी, कोरोना काल में जब जरूर्ट पड़ी तो यही सांसद जोनों ने MP लेड़क फंड को छोड़ दिया और देश को इस संकर की घड़ी में मदद करने के लिए आगे आए इतना ही नहीं कोरोना काल में कोरोना काल में इसी सदन के सांसदों ने अपने कनखा में 30 प्रतिशत 30 प्रतिशत कटोती की और उन्होंने देश के सामने आये हुए संकर में अपनी बहुत बड़ी जिम्मेवारी निभाई आदनिय देख जी हम गर्व से कह सकते हैं यह सदन में बैठे हुए लोग भी कह सकते हैं हमारे पूर्वजों सदन में बैठे हैं वो भी कह सकते हैं कि हम ही लोग हैं जिन्होंने हम पर डिसिप्लिन लाने के लिए हमारे यहां जन प्रतिशत कानून में समय समर पर कठोरता बरती है निय Among नहीं लांदे, हमने इक काय कि अगने, जन प्रतिनीस्ती के जिवन में यह नहीं हो सकता, मैं मानता हूँ यह जीवन तो लोकत्तन का बहुत बड़ा उधाना और यह शननी ने डिया है, यही मांनिय escolada ने दिया है और हमारी पुराणी पृणि के serosuna ने दिया है और मैं मानता हूं कि कभी कभी उन चीजों को भी याद करना चाहिए आदेंडिये देड़ जी हम जो बरतमान साउसद है उनके लिए तो इविशे स्वभागय का अउसर है तो बागय का अउसर इसलिए है कि हमें इत्यांस और भविश्व दोनों की कडी बनने का अउसर दिल रहा है और आने वाली कल निर्बान करने का एक नया विश्वाथ नया उमंग नये उसाख़तार हम यहां से विदाय लिने वाले हैं हादर निया देख बहुत है आज का दिवस सिर्फ और सिर्फ इस सदन के सभी साड़े साथ हजार जल्पतिनी दिराय चुके हैं उनके जवरोगान का पॉला है इन दिवारों से हमने जो प्रेना पाई है जो नया विस्वास पाया है उसको लेकर जाने का है बहुत चीबात ऐसी थी जो सदन में हर किसी की ताली की हगदार थी लेकिन शायद राजनिती उसमें भी आड़े आ रहे हैं नहरुजी के योगजान का गवरोगान अगर इस सदन में होता है कौन सगसे होगा जिसको ताली ब बावजुद भी उसके बावजुद भी उसके बावजुद भी देश के लोक कंत्र के लिए बहुत जरूरी है हम सब ने अपने आँसोंच लें आदेनियों देख जी मुझे पुरा विश्वास है कि आपके मारदर्शन में और इस अनुभवी मानिय सांसदों के सामर्तस है ह हम नई संसद में जब जाएंगे तो नई विश्वास के साथ जाएंगे मैं फिर एक बार आज पूरा दिवस आपने इन पुरानी स्पूर्तियों को ताजा करने के लिए दिया एक अच्छे वातावर्ण में सब को याद करने का मोका दिया इसके लिए मैं आप सब का आपका करता हूं और मैं सभी सदस्व से आगरे करूंगा कि अपने जीवन के ऐसी मधूर यादों को यहां हम जुरूर व्यक्त करें ताकि देश तक पहुंचें कि सचमुच में यह हमारा सदन यह हमारे जनप्रतियों की जतिवीदी सच्चे अर्थ में देश को समर्कित हैं इसका लोगों के तक पहुंचें इस से जप एक शागिजात मैं फिर एक बार इस धरती को प्रणाम करता हूं